क्या आपका भी व्हाट्सएप बैन हो चुका है और आप इसे Unban करना चाहते हो तो मात्र 24 घंटे में, जी हां दोस्तों, प्रूफ के साथ मैं यहां पे दिखा रहा हूं, मात्र 24 घंटे में हमने अपना बैन व्हाट्सएप को, जो कि हमारा कुछ देर पहले, कुछ घंटों पहले बैन का बता रहा था, जैसे ही नंबर हम डाल रहे थे मेरा व्हाट्सएप बैन बता रहा था, और वही चीज हमने 24 घंटे के बाद करा। ठीक है, एक जुगाड़ लगाने के बाद हमने 24 घंटे के बाद वही नंबर से वही फोन में लॉगिन करना चाहा तो हमारा झट से हो चुका है। अगर आप भी अपना बैन WhatsApp Ko Unban करना चाहते हो तो आज जो मैं आपको इस Video के अंदर जुगाड़ और तरीका बताने वाला हूं, 100% working तरीका है। तो इस तरीके से आप अपने बैन WhatsApp Ko Unban कर सकते हैं। लेकिन कैसे, इसके लिए सबसे पहले तो आप इस Video को एक लाइक कर दीजिएगा, नीचे कमेंट करके बताना कि कितने दिनों से आपका व्हाट्सएप बैन है, और लास्ट में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसे जानकर आपको जाना ही चाहिए। ठीक है, हमने अपना व्हाट्सएप ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक किया। यहाँ पे मुझे अपना नंबर डालने का ऑप्शन दे रहा है, हमने अपना नंबर यहाँ पे डाल दिया। देखिए मैं यहाँ पे कुछ नंबर को ब्लर कर रहा हूँ, ठीक है, लेकिन यहाँ पे मैं 5 अंक को अनब्लर रख रहा हूँ, 5 डिजिट को, जिससे कि आप वेरीफाई कर सकें कि हमारा वही व्हाट्सएप हमने लॉगिन करा है। ठीक है, तो जैसे ही यहाँ पे हमने नेक्स्ट पे क्लिक किया, देखिए कनेक्टिंग हुआ, और कनेक्टिंग होने के बाद यहां पे मुझे बता दिया कि this account can no longer use WhatsApp due to spam. ठीक है, हमारा व्हाट्सएप नंबर को बैन कर दिया गया और मेरे व्हाट्सएप नंबर को लॉगिन करने का ऑप्शन नहीं दे रहा है। लेकिन यहां पे आप सभी ध्यान दोगे तो आपको एक नीचे ऑप्शन देख रहा होगा रिक्वेस्ट रिव्यू करके। ठीक है, तो इसी वाले ऑप्शन का यूज करना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ भी लिखकर भेज नहीं देना है, यहाँ पे आपको वही चीज लिखना है जो मैं आप सभी को इस Video के अंदर देने वाला हूँ। एक फॉर्मेट होता है, एक टेम्पलेट होता है, जिससे कि आप सभी का WhatsApp Ko Unban किया जा सकता है। ठीक है, तो वो टेम्पलेट कहाँ आपको मिलेगा सब कुछ मैं आपको बताऊंगा इसी Video में। तो Video को अभी तक लाइक नहीं किए होंगे तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। तो रिक्वेस्ट रिव्यू के ऊपर क्लिक करना है और देखिए यहाँ पे आपको जो मैसेज लिखना है, देख रहे हो यहाँ पे लिख रहा है ना कि रिक्वेस्ट करने के लिए आप मैसेज लिखिए। कुछ लोग यहाँ पे डायरेक्ट सबमिट पे क्लिक कर देते हैं क्योंकि वहां पे देखते हैं कि ऑप्शनल है, तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट सबमिट नहीं करना है, इसको बताना है। ठीक है, इसको बताना है लिखकर। ठीक है, तो यहाँ पे आपको इसको ऐसे ही छोड़ देना है। आपको अपने फ़ोन के अंदर गूगल क्रोम को ओपन करना है। ठीक है, तो क्रोम आप सर्च कर लीजिए, उसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सभी को सर्च करना है, यहाँ पे आप सभी को गूगल में आकर लिखना है नया ऐप्स। ठीक है, नया ऐप्स, ध्यान से लिखिएगा, नया ऐप्स लिखकर और इस वेबसाइट के ऊपर आ जाना है।
आने के बाद यहाँ पे आपको एक सर्च का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको लिखना है Unban, ठीक है। Unban लिखने के बाद आपको सर्च करना है और सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको जो दूसरा पोस्ट दिख रहा है उस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है। तब तक नीचे आना है जब तक आपको ये गुलाबी कलर का बॉक्स ना मिल जाए। जैसे ही गुलाबी कलर का आपको बॉक्स दिखे, नीचे आपको एक ध्यान देना होगा कि आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा कॉपी का, ठीक है। तो कॉपी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको ये मैसेज, ये जो मैसेज है इसको टेम्पलेट को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। आप सभी चाहे तो यहाँ पे इसे पढ़ सकते हैं, मैंने पढ़ लिया है। पढ़ने के बाद यहाँ पे आप जब नीचे आओगे तो नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको कुछ एडिट भी करना है, डायरेक्ट आपको सबमिट नहीं करना है, यहाँ पे कुछ एडिट करना है। एडिट में क्या करना है, आपको यहाँ पे जो नंबर दिख रहा है ये नंबर को चेंज करना है। कौन सा नंबर डालना है, जो नंबर आपका व्हाट्सएप बैन किया है। ध्यान दीजिएगा, प्लस नाइन वन लगाना मत भूलिएगा, ठीक है। प्लस नाइन वन लगाने के बाद आप अपना नंबर को इंटर कीजिए। इंटर करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आइए, फिर यहाँ पे आपका नाम क्या था व्हाट्सएप में वो आप यहाँ पे लिख दीजिए। जैसे कि मेरा नाम राजा राम प्रसाद है, जिनका मैं मैसेज कर रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, उनका नाम सुहेल आलम है, तो हमने वो नाम लिख दिया है। लिखने के बाद यहाँ पे आप सभी को अब सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट करोगे यहाँ पे आपको बोल देगा कि अब आप 24 घंटे का वेट करो, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी को 24 घंटे का वेट करना है। और देखिए हमने नेक्स्ट 24 आवर के बाद जैसे ही अपना व्हाट्सएप को हमने पुनः ओपन किया तो यहाँ पे देखिए हमें क्या देखने को मिला, ठीक है। हमने वापस से अपना व्हाट्सएप ओपन किया, फिर से हमने वही प्रोसेस अपनाया, नेक्स्ट करा, ठीक है। नंबर डालने के बाद यहाँ पे हमने नेक्स्ट किया, कनेक्टिंग हुआ और कनेक्टिंग होने के बाद हमारा जो नंबर है वो वेरीफाई हो चुका और वेरीफाई होने के बाद हम अब अपने व्हाट्सएप को यूज कर पा रहे हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे फटाफट से सब कुछ साइन अप कर लिया और यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा जो व्हाट्सएप है वो अब खुल चुका है। तो इस तरीके से आप सभी अपने बैन WhatsApp Ko Unban कर सकते हैं और मैंने आपको प्रूफ के साथ सब कुछ दिखा दिया, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको ये Video पसंद आएगा, पसंद आए तो जरूर इस Video को लाइक कर दीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, कुछ लोगों का यहाँ पे रिक्वेस्ट रिव्यू का ऑप्शन नहीं आता है, ठीक है। यहाँ पे रिक्वेस्ट रिव्यू का ऑप्शन नहीं आता है, कुछ लोग यहाँ पे सबमिट कर देते हैं, तो उनका क्या होगा। अब दोस्तों अगर ऐसा केस है तो आपको ऊपर में एक 3 डॉट का ऑप्शन दिखेगा, वहां पे हेल्प का ऑप्शन दिखेगा, वहां से आप सभी ये मैसेज को भेज सकते हैं। अगर आपको प्रोसेस पूरा नहीं मालूम है तो मैंने इस पर एक Video बनाया हूं, आपको नीचे Video के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। और हाँ, आप सभी को मैसेज कहाँ से कॉपी करना है सब कुछ आपने सीख लिया। उम्मीद है कि आपको ये Video पसंद आएगा। पसंद आए तो जरूर इस Video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हम मिलते हैं फिर आपसे अगले Video में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and goodbye.